आदाब और नमस्कार, मैं हूँ सुल्तान कुरैशी और आप देख रहे हैं भिवंडी SAMAY NEWS।
आदाब और नमस्कार, मैं हूँ सुल्तान कुरैशी और आप देख रहे हैं भिवंडी SAMAY NEWS। अगर अब तक के आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए चलिए हम बढ़ते हैं आज हमारे शहर के जो है एक वरिष्ठ नेता जो हमारे प्रदेश कमेटी के जनरल सेक्रेटरी भी हैं कांग्रेस के और हमारे बीच आज वो पधारे हुए हैं और हम उनसे कुछ जानना चाहेंगे।
जो प्रदेश।
आज भिवंडी में एक नया उथल-पुथल हुआ है कि भिवंडी के एक अच्छे नागरिक जो बहुत ही अच्छे सोशल वर्कर थे जिनका नाम था बिलाल कुरैशी, उन्होंने एनसीपी को छोड़कर आज कांग्रेस में प्रवेश किया है और तारिक तारिक फारूकी साहब के ऑफिस में उनका सत्कार भी हुआ है, उनके उनके गुलपोशी भी की गई है। तो आइए तारिक फारूकी साहब से भी आगे की राजनीति के बारे में जान लेते हैं कि अब जो है भिवंडी की राजनीति में कांग्रेस का जो रोल है उसका मुखड़ा है वो क्या रहेगा। आपका बहुत बहुत स्वागत है तारिक भाई आपका। आ, सबसे पहले तो ये बताइए कि आज भिवंडी के कांग्रेस पार्टी का जिस तरह से भिवंडी की कांग्रेस जो है वो दबती चली जा रही थी, लेकिन अचानक ऐसी कौन सी बात हो गई कि भिवंडी की कांग्रेस पार्टी में लोग जोर शोर के साथ में जो है दूसरी पार्टी को छोड़कर आ रहे हैं।
नहीं, भिवंडी शहर में कांग्रेस पार्टी की पोजीशन अच्छी थी। पहला महापौर भी हमारा बना, जावेद दलवी। सैंतालीस सीटें कांग्रेस की यहाँ पे शहर में चुनकर आई। और ठीक है, पार्टी में लोगों का आना जाना लगा रहता है। कुछ लोगों ने, अठारह नगर सेवकों ने इससे पहले महापौर के इलेक्शन में व्हिप का उल्लंघन किया। उस ताल्लुक से पार्टी अपना जो लीगल कार्रवाई, लीगल जो प्रोसेस उसका होता है वो कर रही है। जल्दी उसका भी नतीजा आ जाएगा। और जहाँ तक भिवंडी शहर में कांग्रेस पार्टी का सवाल है, कांग्रेस पार्टी दबने की तो बात नहीं है। मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता हूँ। कांग्रेस पार्टी की यहाँ पोजीशन अच्छी है, कांग्रेस पार्टी को मानने वाले लोग हैं। और ये समय जब आता है इलेक्शन का, उस वक्त पता चलता है कि किसकी पोजीशन कैसी है, कैसी नहीं।
ये पिछली बार तो समय कुछ अच्छा ही था कांग्रेस के लिए, इसलिए तो सैंतालीस सीटें जो है वो बिना कुछ किए, बिना कुछ हार्ड वर्क किए, लोगों के जहन में सिर्फ यही था कि हमें कांग्रेस को वोट देना और सैंतालीस लोग लोगों ने जनता ने ला कर रख दिया। लेकिन जनता की उम्मीदों पे पानी फिर गया। जो विकास होना चाहिए था वो विकास हो नहीं पाया कांग्रेस के महापौर होने के बावजूद भी। इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
नहीं, जिस वक्त कांग्रेस का यहाँ पे महापौर थे, कांग्रेस के महापौर के वक्त सत्ता कांग्रेस की नहीं थी। एक तालमेल होता है जो स्टेट गवर्नमेंट और लोकल बॉडी में होती है। अगर दोनों ही जगह सत्ता अगर एक ही पक्ष की रहती है तो उसे जो है मदद मिलती है और उसका डेवलपमेंट का काम होता है। जिस वक्त भिवंडी शहर में महापौर कांग्रेस का बना, उस वक्त महाराष्ट्र प्रदेश के अंदर जो है वो सरकार जो है वो शिवसेना और बीजेपी की थी। तो हमें जिस तरीके से मदद होनी चाहिए थी उस तरीके की मदद नहीं मिल पाई। शायद यही वजह रही होगी कि शहर का डेवलपमेंट में कहीं ना कहीं पीछे पड़े हम।
ठीक है, आपने तो इसके बारे में तफसील से बता दिया, लेकिन अभी भी आपने कहा है कि सत्रह नगर सेवक, अठारह नगर सेवक जो बागी बन गए थे, यानी छोड़कर कांग्रेस को भाग गए थे, व्हिप का उल्लंघन किया था। लेकिन पिछली बार जब शोएब गुड्डू साहब अब जो है वो एनसीपी में आ चुके हैं, उन्होंने ये बताया कि हमने उन्हें कांग्रेस पार्टी से निकाल दिया था। तो जब उन्होंने निकाल दिया था और वो निकालने के बाद उस पार्टी वहाँ पर जाके व्हिप का उल्लंघन तो होता ही सवा, सवाल ही नहीं उठता कि निकालने के बाद वो व्हिप का उल्लंघन करे। जब वो निकाल दिया था तो उन पर केस किस बात का हुआ था?
भाई निकालने का तो मेरे समझ में नहीं आता कि उन्होंने किस हिसाब से कहा कि हमने उन्हें पार्टी से निकाल दिया, क्योंकि पार्टी का एक प्रोसेस होता है कि भाई यहाँ से अगर आपको कोई कार्रवाई करनी है तो आपको प्रदेश को लिखना पड़ता है और प्रदेश उस पर कार्रवाई करती है। वो डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट को किसी भी आदमी को पार्टी से निकालने का अख्तियार नहीं है।
लेकिन अध्यक्ष साहब, लेकिन हाँ।
एक बात। दूसरी चीज़, जहाँ तक व्हिप की बात थी, जब मैंने शोएब गुड्डू से ख़ुद पूछा था तो शोएब गुड्डू ने ये कहा कि बहुत सारे लोग जो व्हिप लेने में आगे पीछे हिचकिचा रहे थे, तो मैं गट नेता के साथ खुद जाके उनके घरों पे जो है वो व्हिप दिया है, व्हिप लगाया है, व्हिप चिपकाया है। वो सारे प्रोसेस में जब वो खुद पेश पेश रहे हैं तो फिर मैं, मुझे नहीं समझ में आता कि वो इस तरीके का की बातें क्यों कर रहे हैं।
अब देखिए, ये तो आपका अंदरूनी मामला रहा है कांग्रेस का कि वो इस तरीके की बातें क्यों करे, लेकिन मीडिया के सामने जिस तरीके से उन्होंने बात कही है कि हमने जो है उन्हें पार्टी से निकाल दिया था, जब हमारी समझ में तो ये आता है जब पार्टी से निकाल दिया था अब उनसे उनका पार्टी से कोई संबंध नहीं। दूसरी बात ये उन्होंने बताया कि जावेद दलवी साहब ने खुद मुस्कुराते हुए कहा था कि सारा मामला ख़त्म हो गया है, जिसको जाना जा जाना है वो वहाँ जा सकता है, फिर जो लोग भागे हैं उनका उनमें क्या कसूर?
भाई ऐसी कोई बात की मुझे इल्म नहीं है, क्योंकि काउंसिल की बात काउंसिल तक ही महदूद रहती है और भिवंडी शहर में नगर पालिका का जो मामलात रहा है, कभी प्रदेश वालों को उन्होंने किसी बात की जानकारी नहीं दी। जो अपने मन में आया उन्होंने अपने मन से ही किया है, इसलिए इसमें कोई किसी किस्म की बात या कोई कमेंट्स करना मुझे मुनासिब नहीं लगता। और जब पार्टी से निकाले तो व्हिप क्यों लगाने के लिए गए? एक एक छोटा सी एक मैं जहाँ तक समझता हूँ कि एक कॉमन सी बातें हैं। एक अनजान आदमी भी को जब ये बोली जाएगी कि भाई ये पार्टी में हमारे अगर थे ही नहीं तो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट खुद गट नेता को लेके व्हिप लगाने लोगों के यहाँ पहुँचाने के लिए क्यों गया?
चलिए, एक आखिरी सवाल ये कि आने वाला जो 27 तारीख है उसमें कहा जा रहा है कि फैसला होगा इन 18 नगर सेवकों का, जो लोग भाग गए थे, पार्टी से फरार हो गए थे, अपने व्हिप का उल्लंघन करके दूसरे को वोट देकर मेयर बनाया था। आने वाला जो रिजल्ट रहेगा वो किस तरीके का रहेगा? अगर पार्टी से निकाले गए तो क्या रिजल्ट आएगा और नहीं निकाले गए अगर व्हिप का उल्लंघन किया तो क्या रिजल्ट रहेगा? आप क्या चाहते हैं?
देखिए, सत्ताईस नगर सत्ताईस तारीख को फैसला आने वाला है, ये बात तो भाई मुझे आ, ये किसने आपसे कहा ये तो मैं नहीं जानता, क्योंकि हाई कोर्ट का डायरेक्ट डायरेक्शन है कि इकतीस तारीख से पहले आपको इस केस का फैसला देना है।
नहीं तो आप क्या चाहते हैं, किस तरीके का रिजल्ट आना चाहिए? उन्हें डिस्क्वालीफाई करना चाहिए या अगर व्हिप नहीं, अगर उन्होंने पार्टी से निकल गए तो?
देखिए, विप विप का जो भी उल्लंघन करता है तो उसका रिजल्ट ही डिस्क्वालिफिकेशन है।
अगर इस तरीके का कोई रिजल्ट नहीं आया तो?
तो जब अगर इस तरीके की कोई बा, बात होगी फिर आगे का आगे देखेंगे।
तो ये थे हमारे साथ में वरिष्ठ वरिष्ठ नेता कांग्रेस के तारिक फारूकी साहब। इन्होंने अठारह नगर सेवकों के बारे में भी बहुत सी तफसील से बताया। अब आप आने वाली सत्ताईस तारीख को ही ये फैसला हो पाएगा कि रिजल्ट क्या आता है। रिजल्ट के बाद ही हम आपके सामने और भी बातें रख सकते हैं। फिलहाल तो ये खुशी का मौका है कि भिवंडी में जो है कांग्रेस में रद्दोबदल हो रहा है, फेरफार हो रहा है, बहुत सारे बहुत सारे लोग कांग्रेस पार्टी में शामिल हो रहे हैं। आइए आज कांग्रेस पार्टी में शामिल होने वाले बिलाल कुरैशी से भी एक आज सवाल कर ले कि उन्होंने एनसीपी को छोड़कर कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए, क्यों हुए और अब वो कांग्रेस पार्टी में रहकर क्या करेंगे। बिलाल कुरैशी साहब, आप जो है एनसीपी में थे पहले, अब जो है वो कांग्रेस में शामिल हो गए। क्या ऐसी कांग्रेस में आपको अच्छी बात लगी कि आपने एनसीपी को छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए?
पहली बात तो कांग्रेस जो है, कांग्रेस पार्टी, और सबसे पहली बात तो ये बोलना चाह रहा हूँ कि हमारे जो जितने भी तारिक फारूकी साहब है, हमारे रेहाना मैडम है, सो शोएब भाई है, ए अलग सलाम भाई है, जितने अशफाक भाई है, जितने भी हमारे जो भाई लोग हैं और रानी आगा जो मैडम है, समझे, इनका तहे दिल से शुक्र अदा करता हूँ। और दूसरी बात ऐसा है कि बात करने से कोई काम नहीं होता है। अब इंशाअल्लाह कांग्रेस पार्टी हमको मौका दी है और हमको क्या करना है और ये इंशाअल्लाह आगे आने वाला वक्त काम करके ही हम दिखाएंगे। ऐसे तो दिखा नहीं, अब बोलने के तो बोलने बहुत बहुत बोलते हैं कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, तो जो बोलता है वो करता नहीं है कोई कुछ, समझे। और ये बात पूरी भिवंडी जानती है कि बिलाल कुरैशी ने क्या किया है और क्या नहीं किया है, ये मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है, मेरा काम बोलता है। तो इंशाअल्लाह जिस टाइम मेरा काम बोलेगा और जिस टाइम मेरा काम बोलता है भिवंडी की पब्लिक को मालूम है अच्छी तरह से।
सोहेल भाई, भिवंडी SAMAY NEWS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सोहेल भाई, ये बताइए कि कांग्रेस पार्टी में अब जो लोग हैं बड़ी तादाद में शामिल हो रहे हैं, आज बिलाल कुरैशी और उनके जितने भी साथी थे सारे लोग मिलकर जो हैं वो कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए, क्या कहना चाहेंगे इस पर?
मैं बिलाल कुरैशी साहब का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, वेलकम करता हूँ कांग्रेस पार्टी में। हम लोग आज यहाँ तारिक फारूकी साहब की ऑफिस में आए तो पता चला कि बिलाल कुरैशी साहब कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए हैं। यहाँ हम लोगों ने उनका इस्तकबाल किया। हमारे रेहाना अंसारी जो महिला अध्यक्ष, अशफाक कासमी साहब, अमीन भाई, बहुत सारे लोग यहाँ मौजूद थे। मैं उनका स्वागत करता हूँ। तमाम वो अच्छे लोग जो कांग्रेस पार्टी की पॉलिसी से इत्तेफाक रखते हैं, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी जो मेहनत कर रही हैं देश के लिए, किसानों मजदूरों के लिए लड़ रही हैं, उनके साथ खड़ा होना चाहते हैं, उन सभी लोगों का हम स्वागत करते हैं। पहले जैसे भी रहा होगा, लेकिन आज ये बात है कि जो ज़मीन से जुड़े हुए लोग हैं, जो अपने वार्ड में काम करना चाहते हैं, समाज में काम करना चाहते हैं, भारत को बनाना चाहते हैं, राहुल गांधी की वो जो बात है कि हम सच्चाई से एक इंच पीछे नहीं हटेंगे, जो सच्चाई के लिए काम करना चाहते हैं, समाज में बदलाव लाना चाहते हैं, तो तमाम लोग कांग्रेस पार्टी में आ रहे हैं और हम तमाम लोगों का स्वागत करेंगे उनका। इसी तरह हम बिलाल भाई का स्वागत करते हैं और जो तमाम ऐसे अच्छे लोग हैं जो काम करना चाहते हैं, उनका वेलकम है। उनको हम कहना चाहेंगे आपके ज़रिए कि कांग्रेस पार्टी में आइए, कांग्रेस पार्टी में आपका स्वागत और एक अच्छे तरीके से जो है कांग्रेस शहर को के विकास के लिए काम होगा। पहले जैसे भी रहा होगा रहा होगा, किसी ने अच्छा किया बुरा किया वो अलग चीज़ है, लेकिन अब एक अच्छे तरीके से शहर के विकास के लिए काम होगा। कांग्रेस पार्टी लड़ेगी, कांग्रेस पार्टी, हम तमाम लोग मिलकर लड़ेंगे शहर के विकास के लिए।